जय हिंद दोस्तों, अगर आप आगामी दिनों में कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आज का ये 10 मिनट का वीडियो देख के जरूर जाइएगा, क्योंकि आज हम एक पहेली के ऐसे ऐसे टाइप की बात करने जा रहे हैं जहां से हर एग्जाम में क्वेश्चन देता ही देता है और बहुत से विद्यार्थी इस क्वेश्चन को छोड़ आ जाते हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन का लैंग्वेज इतना बड़ा होता है कि वो देख के ही डर जाते हैं। लेकिन धैर्य बना के रखिए, 10 मिनट के बाद आपका ये 3 नंबर कहीं नहीं जाने वाला, अर्थात आपकी नौकरी पक्की होने वाली है। आइए दिखाते हैं ये टाइप कौन सा है। तो देखिए, इसको आप आराम से वीडियो को रोक के भी पढ़ सकते हैं। मैं डायरेक्ट समझाऊं यहाँ होता क्या है। कुछ सदस्य दिए जाते हैं, उन सदस्यों में से हमें कुछ को निकाल के एक टीम बनाना होता है। लेकिन ऐसे नहीं होता कि किसी को भी निकाल लिया, कोई भी टीम बना लिया। कुछ शर्तों के साथ हमें टीम बनाना होता है और फिर फाइनली हमें यह बताना होता है कि इन शर्तों को कौन सा टीम फुलफिल करता है, इन शर्तों को कौन सा टीम फुलफिल करना होता है। तो बड़ा ही आसान है, कुछ लोगों में से कुछ लोग निकाल के टीम बनाना है, शर्तों को ध्यान में रख के बनाना है, ऑप्शन एलिमिनेट करना है और फाइनली बताना है कि कौन सा विकल्प शर्तों को पूरा करता है या कौन सा टीम पॉसिबल है। बस 10 मिनट में मजा आ जाएगा, जिंदगी भर के लिए फुर्सत हो जाएगा। आइए देखते हैं सॉल्व करने का अप्रोच क्या होगा। तो पहले आराम से पढ़िए क्या कह रहा है। 5 पुरुष A B C D E हैं, बहुत अच्छी बात है। 6 लड़कियां P Q R S T U हैं, यानी कुल 11 हैं। इन्हीं 11 में से कुछ निकालना पड़ेगा। आगे ए बी आर वकील है, अच्छी बात है। C D P Q S doctor है, अच्छी बात है। शेष टीचर है, तो पहले इस पे काम कर लेते हैं, टीचर कौन कौन है, टीचर कौन कौन है। तो आप बोलिएगा sir A B C D E में ए बी तो वकील बन गए, सी डी डॉक्टर बन गए, बचा ई तो ई टीचर होगा, बहुत बढ़िया। P Q R S T U में आर तो वकील बन गया और पी क्यू एस डॉक्टर बन गया, तो बचा यू और बचा टी, ये टीचर हो जाएंगे, ये टीचर हो जाएंगे। अरे क्लियर है? तो ये छोटा सा काम था कि टीचर कौन कौन है ये पता कर लिया। उसके बाद आइए आगे क्या कह रहा है, ये शर्त दे रखा है कि टीम का सिलेक्शन करते समय इन शर्तों को ध्यान में रखना है। तो अब क्या करें, अब सुनिए क्या करना है। ये जो भी शर्त रखे हैं ना, जो भी शर्त, इन शर्तों को अपने रफ शीट पे एक शॉर्ट नोट उतार लीजिए। जैसे क्या कह रहा है, पी और यू साथ साथ रहेंगे, तो पी और यू साथ साथ रहेंगे तो पी और यू लिख के गुड लगा दीजिए। यानी हम हर उस विकल्प को हटा देंगे जहां पी के साथ यू नहीं आया होगा। क्यों? क्योंकि बोल रहा है पी और यू साथ साथ रहेंगे। बचपन में ऐसा बहुत करते थे, ये खेलेंगे तभी हम खेलेंगे, नहीं तो नहीं खेलेंगे, हम घर जा रहे हैं, बस वही वाला है। कह रहा है पी यू साथ साथ रहेंगे, ठीक है। आगे आगे क्या रहा है, <clears throat> बी डी या आर के साथ नहीं रहेगा, तो बी डी या आर के साथ नहीं रहेगा, बी डी या आर के साथ नहीं रहेगा। यानी हम हर उस विकल्प को, हर उस विकल्प को, हर उस विकल्प को हटा देंगे जहां बी बी के साथ डी ला दिया होगा या बी के साथ आर ला दिया होगा। अरे क्लियर है, बहुत बढ़िया। आगे ई और क्यू साथ रहेंगे, तो इसको भी शॉर्ट में लिख लीजिए, ई और क्यू साथ रहेंगे, यानी हर उस विकल्प को गायब कर दिया जाएगा जहां ई के साथ क्यू नहीं लाया होगा, क्योंकि बोल रहा है ई और क्यू साथ रहेंगे। आगे <clears throat> सी और टी साथ रहेंगे, तो सी और टी साथ रहेंगे तो बस सी और टी साथ रहेंगे, ऐसे गुड लगा दीजिए। यानी हर उस विकल्प को हटा दिया जाएगा जहां सी और टी साथ नहीं रहेंगे, नहीं रखा होगा, क्योंकि बोला है सी और टी साथ रहेंगे। आगे डी के साथ पी नहीं रह सकता, डी के साथ पी नहीं रह सकता, तो ऐसे लिख दीजिए डी के साथ पी नहीं रह सकता। हर उस विकल्प को हटा दिया जाएगा जहां डी के साथ पी लाया होगा। आगे क्या कह रहे हैं, सी क्यू के साथ नहीं रह सकता, सी क्यू के साथ नहीं रह सकता, ऐसे सी क्यू लिख के क्रॉस लगा दीजिए। हर उस विकल्प को हटा दिया जाएगा जहां सी के साथ क्यू लाया होगा, क्योंकि बोल रहा है सी क्यू के साथ नहीं रह सकता। अगर आपने हिम्मत जुटा के इतना कर लिया तो फिर आपको कोई रोक नहीं सकता कि आप क्वेश्चन गलत कर दें। ठीक है, अब आइए क्वेश्चन निपटाते हैं। कह रहा समिति में एक पुरुष वकील, एक पुरुष डॉक्टर, एक महिला डॉक्टर, दो टीचर है, तो समिति के सदस्य होंगे। तो अब मेरी बात सुनिए ध्यान से, ये कितने वकील, कितने डॉक्टर, कितनी महिला डॉक्टर, कितना शिक्षक, ये बाद का मुद्दा देखेंगे। पहले हम ये देख लें कि कौन सा विकल्प है जो इन शर्तों को फुलफिल नहीं कर रहा है, फिर उसके बाद इस पर विचार किया जाएगा। तो आइए इस विकल्प को देखते हैं। पहले विकल्प में पहले बी है, बी की शर्त क्या थी सर? बी की शर्त थी उसके साथ डी नहीं होना चाहिए, आर नहीं होना चाहिए, तो ठीक है बी के साथ डी भी नहीं है, आर भी नहीं है। सी की क्या शर्त थी? सी की शर्त थी सी के साथ टी होना चाहिए, चलिए है, और दूसरी शर्त थी सी के साथ क्यू नहीं होना चाहिए, जबकि यहाँ सी के साथ क्यू आ गया है, तो ये वाला टीम तो पॉसिबल नहीं है, बस खत्म। इधर आइए, ए का कोई शर्त है सर? ए का कोई शर्त नहीं है। डी का कोई शर्त है? हाँ डी का शर्त है सर, डी के साथ पी नहीं होना चाहिए, डी के साथ पी नहीं होना चाहिए, जबकि यहाँ तो डी और पी साथ में आ गए, खत्म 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 खत्म। यहाँ ए का कोई शर्त है सर? ए का कोई शर्त नहीं है। डी का शर्त क्या है? पी नहीं होना चाहिए, पी नहीं होना चाहिए, यहाँ तो डी के साथ पी आ गया है, डी के साथ पी आ गया, खत्म, ये वाला सही। अब आप सोच रहे होंगे सर क्या इस लाइन का यूज नहीं है? इस लाइन का यूज पड़ता जब दो विकल्प रह जाते, दो विकल्प रह जाते, तब मैं देखता किस वाले में एक पुरुष वकील, एक पुरुष डॉक्टर, एक महिला डॉक्टर, दो टीचर है, वही वाला सही हो जाएगा। जब तीन शर्तों पे ही एलिमिनेट हो गए तो चौथे का तो टेंशन ही नहीं। आखिर आपके कंफर्मेशन के लिए चेक कर लीजिए, क्या बोला है, एक पुरुष वकील, ठीक है, पुरुष कौन था, A B C D E, तो पुरुष वकील ए बी है और उसमें से ए एक पुरुष वकील है, एक पुरुष डॉक्टर, पुरुष कौन है, A B C D E, और डॉक्टर कौन है, डॉक्टर कौन है? C D P Q S, तो उसमें से पुरुष सी और डी, सी और डी डॉक्टर है, जिसमें का सी यहाँ पे है, एक पुरुष डॉक्टर है। कह रहा है एक महिला डॉक्टर, महिला डॉक्टर कौन है? P Q S, P Q S, क्योंकि महिला कौन थी? P Q R S T U, तो उसमें से पी क्यू एस डॉक्टर है, जिसमें से पी और एक महिला डॉक्टर है। और क्या बोला था? दो टीचर, टीचर कौन कौन है? ई यू टी, तो जिसमें से यू और टी टीचर है। खैर इतना भी हमें नहीं चेक करना था, अगर हमारे तीन एलिमिनेट हो गए तो चौथा सही हो जाएगा। अरे ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए इसे देखिए, ठीक है, ये लाइन बाद में देखेंगे, पहले ये देखिए कौन फुल शर्तों को फुलफिल करता है। <clears throat> ए का कोई शर्त है? ए का कोई शर्त है क्या? ए का कोई शर्त नहीं है। बी का क्या शर्त है? बी का शर्त है बी के साथ डी नहीं होना चाहिए, बी के साथ आर नहीं होना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। और पी का कोई शर्त है? पी का शर्त है पी के साथ यू होना चाहिए, चलिए पी के साथ यू है। पी का शर्त है डी नहीं होना चाहिए, नहीं है। क्यू का कोई शर्त है? क्यू का शर्त है क्यू के साथ ई होना चाहिए, जबकि यहाँ क्यू के साथ ई नहीं है, ये वाला गलत। इसे देखिए, ए का तो कोई शर्त नहीं है, पी का कोई शर्त है क्या? पी का शर्त है पी के साथ डी नहीं होना चाहिए, चलिए नहीं है। और तो खैर पी का कोई शर्त नहीं है। आर का कोई शर्त है? आर का शर्त है बी नहीं होना चाहिए, चलिए आर के साथ बी भी नहीं है। एस का कोई शर्त है क्या? नहीं, एस का कोई शर्त नहीं है। यू का कोई शर्त है? यू का शर्त है उसके साथ पी होना चाहिए, यू के साथ पी है, मतलब ये वाला टीम पॉसिबल है, ये टीम पॉसिबल है। इसको देखिए, बी का शर्त क्या है? बी का शर्त है बी के साथ डी नहीं होना चाहिए, बी के साथ आर नहीं होना चाहिए, लेकिन ये देखिए बी के साथ आर आ गया है, बी के साथ आर नहीं होना चाहिए, बी के साथ आर आ गया है, ये वाला गलत। ये देखिए ए का कोई शर्त नहीं है, बी का शर्त है डी नहीं होना चाहिए, आर नहीं होना चाहिए, नहीं है। पी का शर्त है डी नहीं होना चाहिए, नहीं है। पी का शर्त है यू होना चाहिए, चलिए यू है। यू का शर्त है पी होना चाहिए, है। अच्छा पी का एक शर्त और था डी नहीं होना चाहिए, वो नहीं है। एस का कोई शर्त है? नहीं, कोई शर्त नहीं है, मतलब ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है, मतलब इन शर्तों को ये दोनों विकल्प फुलफिल कर रहे हैं। अब मैं देखूंगा, अब मैं देखूंगा किसमें दो पुरुष वकील, दो महिला डॉक्टर और एक टीचर हैं। तो आइए देखते हैं। पहले तो हमें दो पुरुष वकील चाहिए। हमारे पास पुरुष वकील में ए बी है, ए बी, क्योंकि A B C D E वकील थे, जिसमें से ए बी वकील है। तो किसमें दो पुरुष वकील है, ध्यान से देखते हैं। इसमें एक ही पुरुष वकील है, इसमें एक ही पुरुष वकील है केवल ए, जबकि इसमें दो पुरुष वकील ए बी है, मतलब ये भी गलत, ये सही। अरे क्लियर है, बहुत आसान होता है। पहले शर्तों के हिसाब से एलिमिनेट करिए, फिर ऐसे एलिमिनेट कर दीजिए। चलिए इसे देखिए, इसे देखिए कौन फुलफिल करता है, कौन फुलफिल नहीं करता है। ए की क्या शर्त है? कोई शर्त नहीं है। ई का शर्त है क्यू होना चाहिए, चलिए ई का शर्त होना चाहिए, क्यू है, होना चाहिए, है। पी का शर्त क्या है? ये गलत, क्योंकि पी का शर्त है पी के साथ यू होना चाहिए, जबकि यू यहाँ नहीं आ रहा है। इसे देखिए, ए का कोई शर्त नहीं है। सी का शर्त है टी, टी होना चाहिए, चलिए सी के साथ टी है। पी का शर्त क्या है? यू होना चाहिए, चलिए यू भी है। और पी का शर्त है डी नहीं होना चाहिए, डी नहीं है। आर का शर्त क्या है? बी नहीं होना चाहिए, चलिए नहीं है। और टी का क्या शर्त है? टी का शर्त है सी होना चाहिए, है। यू का शर्त है पी होना चाहिए, है, यानी ये शर्तों को फुलफिल करता है। इसे देखिए, बी का शर्त क्या है? बी के साथ डी नहीं होना चाहिए, बी के साथ आर नहीं होना चाहिए, लेकिन यहाँ बी के साथ आर आ गया, ये गलत। ये वाला देखिए, ए का कोई शर्त नहीं है, बी का शर्त है डी आर नहीं होना चाहिए, नहीं है। सी का शर्त है टी होना चाहिए, है। पी का शर्त है यू होना चाहिए, है। टी का शर्त होना है, टी सी होना चाहिए, है। और यू का शर्त पी होना चाहिए, है, मतलब ये भी है। अब बात है फिर से दो बच गए। मोस्टली जानते हैं चार में तीन एलिमिनेट हो जाते हैं, लेकिन हमने जानबूझ के स्टैंडर्ड बढ़ाया है ताकि आप कहीं ना फंसे। अब बात है दो, दो बच गया, दो। तो अब देखिए किसमें दो वकील, दो टीचर और दो ये डॉक्टर और तीन महिलाएं से अधिक कम न हो, ये वाली बात फुलफिल करता है। कह रहा है दो वकील होने चाहिए, तो वकील कौन है? ए बी और आर। तो इसमें से चलिए ए और आर तो वकील हैं, ठीक है। चलिए इसमें भी ए बी वकील है, चलिए दो वकील तो हैं। फिर कह रहा है दो शिक्षक होने चाहिए, तो दो शिक्षक, शिक्षक कौन है? ई यू टी। तो इसमें यू टी दो शिक्षक हैं और इसमें ई टी दो शिक्षक हैं। चलिए अच्छी बात है। दो डॉक्टर होने चाहिए, डॉक्टर कौन है? हाँ डॉक्टर है, डॉक्टर है, डॉक्टर है कौन? C D P Q S. तो इसमें C D P Q S हमें लगता है यहाँ पे एक ही डॉक्टर है, यहाँ पे एक ही डॉक्टर है, केवल पी डॉक्टर है, केवल पी डॉक्टर है। जबकि कितने डॉक्टर चाहिए? दो डॉक्टर चाहिए। और डॉक्टर कौन है? C D P Q S. नहीं, यहाँ भी दो डॉक्टर है, सॉरी यहाँ भी दो डॉक्टर है, सी भी डॉक्टर है, पी भी डॉक्टर है। C D P Q S, यहाँ भी दो डॉक्टर है। क्या इसमें दो डॉक्टर हैं? C D P Q S, चलिए सी है और डी तो है नहीं, सी पी। चलिए यहाँ दो डॉक्टर भी है। आगे क्या कर रहा था? महिलाएं तीन से अधिक नहीं होनी चाहिए। अब देखिए तीन से अधिक महिलाएं किसमें नहीं है, तो इसमें कितनी महिलाएं हैं? इसमें महिलाएं हैं पी आर टी यू, इसमें देखिए चार महिलाएं हो जा रही हैं, चार महिलाएं, पी आर टी यू चार महिलाएं हो जा रही हैं, चार महिलाएं की महिलाएं यही है ना, P Q R S T U, और इसमें महिलाएं पी आर टी यू चार महिलाएं हो जा रही हैं, जबकि तीन से अधिक महिलाएं नहीं होनी चाहिए। इस वाले में देखिए तीन ही महिलाएं हैं, पी टी यू, तीन से अधिक नहीं होना चाहिए, तो ये भी गलत, ये वाला सही है ना। बड़ा ही आसान, बड़ा ही आसान, बड़ा ही आसान। तो बस शर्तों को ऐसे शॉर्ट में लिख लिया करिए, बस गुड क्रॉस, गुड क्रॉस से की मदद, इस, इस वाले, इस वाले शॉर्ट नोट्स की मदद से तीन विकल्प एलिमिनेट कर दीजिए, एक सही कर दीजिए। रेयर होता है अगर दो विकल्प बच जाते हैं तब हम इन शर्तों को भी ध्यान में रखते हैं। अरे क्लियर है? चलिए एक और लगा दीजिए, वीडियो लगा के, वीडियो को रोक के एक और लगाइए, फिर इस वाले का फुर्सत। रोकिए वीडियो एक बार। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए। अब मुझे पूरा विश्वास है आप इन शर्तों को इसी तरह शॉर्ट में गुड क्रॉस लिख लेंगे और इनके आंसर बड़े प्यार से कर सकते हैं। मैं एक छोटा सा हिंट दे दूं आपको, जैसे इस वाले क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है कि टीम का एक सदस्य डी भी है, टीम का एक सदस्य डी भी है, चूंकि टीम का एक सदस्य डी भी है तो इस विकल्प में डी को जोड़ लीजिएगा।
उसके बाद उन कंडीशन को चेक करिएगा, क्योंकि टीम का सदस्य डी है तो डी के कंडीशन को भी ध्यान में रखना है, इसलिए विकल्प में आप डी ऐड कर लीजिएगा। ऐसे ही क्या कह रहा है, टीम में पी भी शामिल है, तो इन विकल्पों में आपको पी खुद से ऐड कर लेना है और फिर इन्हें चेक करना है। तो अब मेरा मानना है कि आप ऐसे प्रश्नों को आराम से यहाँ सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और इन सब के आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम आपको बताएंगे कि आप कौन सा आंसर लगाएं और क्या आंसर सही है। ऐसे और भी प्रश्नों के लिए हमें यूट्यूब पे ज्वाइन करिए manish cisf। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।